हलो दोस्तों मैं आपका दोस्त पेराज हमत आप देख रहे हैं बेराज रियक्सन टेक आज दोस्तों आम का सीजन चल ला है इसलिए अभी तक कोई वीडियो में डाली नहीं थी इसलिए मैंने पोचा आपके लिए एक छोटा सा वीडियो आम के बारे में बना दिया जाए आप मेरे बैक्गरांड में देख सकते हैं बहुत सारे आम के फैड रहे हैं छोटे बड़े चलते हैं इसलिए देखिए एक छोटा सा टे यह दिर ने कि अप एक छोटा सा टेड़न है लेकिन बहुत ही इसलिए हे देखिए मैंने सुचा आपके लिए एक छोटा सा ब्यूडियो बना दिये जाए ताकि आपको भी अच्छा लगे गए देखिया चोटा सा प्यगड़ है दोस्तों इसी बहुत ही बड़े-बड़े फाल इसके आया हुए है देख लिजिए और दोस्तों मैं इससे पहले भी आपके लिए ब्यूडियो बना कर डाल चुका हुए देखिया अब बहुत सारे चोटे बड़े पेड़ यहां पे है इसमें फाल साइद नहीं आया है इस बार लेकिन इस वाले में प्रूट आया है काईदस यह देखिया अब दोस्तों इस एरिये में आपको बता देए पहले बीडियों बताया था कि बहुत ही ज्यादा आम के भाग वह रहा है देखिया चोटा सा पेड़ है लेकिन फल से लड़ा हुआ है चारों तरब की इस देखिया है अब देखेंगे तो बहुत ही ज्यादा आपको अच्छा लगेगा और दूर से दीरियों में फल जरूर छोटे-छोटे होंगे लेकिन बैपास से देख रहा हूँ फल बहुत ही बड़े-बड़े लगभग आधा किलो चार सो गिराम के फाल है दोस्तों सामने दोस्तों एक कवरस्तान है लेकिन जहां पेड़ लगाया जाते हैं वहां की पांस जामन वगेरा के पेड़ बहुत सारे इसके अंदर भी लगाये जहे हैं यह देखिए मैं आपको अंदर जाके भी इस बाग को दिखा हूँ अभी दोस्तों जहां पे यहां इस एरिये पे क्या है पीली मिट्टी है इसके वज़ा से यहां पेड़ बहुत ही असानी से चल जाते हैं यह देख लीजिए अब कि यह देख सकते हैं और बड़े बड़े पुराने पेड़ भी हैं दोस्तों लोकेशन ना मिलने के वज़ा से यह ब्यूरियों बनाने के लिए बहुत दूर वगएरा दूर दूर जाना पड़ता है ताकि आप लोगों का मनोंजन हो सके आम का समय बीता चला जा रहाता है इसके लिए मेरे सुचा एक वीडियो आपके लिए जरूर जरूर बना दीजाए जिस साइट देखें के दोस्तों आपको भाग ही भाग यहां पे दिखाई पड़ेगा एक पेड़ है लेकिन इसमें एक डाल में ही फल आया हुए है इस बार दोस्तों अलेक जाल की तरह लेकिन फिर भी इतना पुराना पेड़ होने के हिसाब से बहुत ज्यादा बड़े फल है कर दोस्तों यहां पे आप देखिए एक वाग है जहां भी पेड़ बहुत सारे पेड़ आपको दिखाई पड़ रहे होंगे लेकिन क्या है कि सारे पेड़ों में फल नहीं आये लेकिन कहीं कुछ-कुछ पेड़ है जिसमें फल बहुत अच्छे आये हुए हैं आप देख सक अगर वीडियो पर प्लीज नहीं है तो आप सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा अब आपको इसी तरीके सच्छी इच्छी वीडियो बना के दिखाते रहेंगे यह देखिया आप और बहुत सारे पेड़ है लेकिन दोस्तों फ्रूट तो सारे पे नहीं आये लेकिन पेड़ लगाए गये हैं इसमें अभी कोई प्रूट आया नहीं है और यह देखिए कि कई-कई पेड़ ऐसे हैं जिम्पे बहुत अच्छे है अभी है तो मित करता हूँ आपको वीडियो मेरी अच्छी लग रही होगी अच्छी लगे तो प्लीज सेयर करे सब्सक्राइब क करे और चैनल पे दाया है तो सब्सक्राइब करना को करेंकर जो करें I am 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 i आप देखिए कि यहाँ पर जबाग क्यान देखिए अब देख सकते हैं आप देख सकते हैं यह देखिए चारों तरब जितने भी पेड़ा है फ़लों से सब भरे हुए है कि अब देखिए कर दो कर दो कर दो कर दो और यह जैमन का पीड़ भी है और यह जो बागों की रखवाली करते हैं वो भी बाग के अंदर है ने बाग जो है जब तैयार हो जाती है बाग में बहुर आता है दोस्तों उसके साथ ही बाग का जो मालिक होते हैं वो बाग जो है किसी रखिसे के हाथ से बेज देते हैं फिर वो आखरी तक अपना बाग की रखवाली करते रहते हैं दोस्तों आपको तो मैं जादा-जादा कूशिस करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगए देखिए एक छोटा सा बन्पल चोटा सा ननहा सा पेड़ है यह देखिए वीज फन की इस में भी देखिए यह इस में अब ग theta भी नहीं कि अगले साल में आएगा कुछ पेड दोस्तों जो सालाना सिटेटें कुछ होते हैं एक साल गएप करके फर देते हैं मुद्ल सेनाओ करते है रही यह दोश्तु आप ja यह अचारवा लाम है यह देखे जिसको बहेरी कहा जाता है देखिए आप बहुत ज्यादा अंगूर के जिसे फ़रा हुआ है यह फल इस पे अंगूर के जिसे स्टेम आय हुए है यह जो दोस्तों पुराने पेड हो जाते हैं वी दोस्तों में इनको काट के इन पर कि यह तो अचारवा लाम ही है खटाम यह खटाम इसी तरीके दोस्तों अंगूर के जिसे फाता है तो दोस्तों एक छोटी सी वीडियो थी जो आप मैंने आपके लिए बनाने कोशिस्ती है उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और चारों करब आप देख अच्छे से वीडियो के साथ में अपना बहुत सारा ख्यार लखें ओके गुद्वाई अला आप आप आप